दोस्तों अगर आप facebook चलाते हैं तो मैं आपको कमाल का तीन ट्रिक बताऊंगा। देखिए facebook हर बंदा चलाता है और ये कमाल का तीन सेटिंग ट्रिक बताऊंगा जिसको आपको यूज़ करना ही चाहिए। देखिए अगर आप डेली बेसिस पे facebook यूज़ करते हो तो ये कमाल का तीन ट्रिक है जिसको आपको जानना चाहिए, क्योंकि इसको अगर आप नहीं जानेंगे तो बाद में ज़रूर पछताएंगे दोस्तों। तो इस ट्रिक को आप ज़रूर जानिएगा, इसमें क्या होता है जिसको आपको कर करके रखना चाहिए, नहीं तो आपके आपकी फेसबुक आईडी हैक तक हो सकती है। देखिए जो पहला ट्रिक है बहुत कमाल का ट्रिक है। देखिए आप सभी लोग कहते हैं कि आ, सबसे ज़्यादा हम अपना टाइम वेस्ट कहाँ करते हैं, तो ये पता करना हो कि आप facebook में कितना टाइम वेस्ट करते हैं, कितना टाइम आप देते हैं, कितना टाइम आप उसमें देखते हैं, यानी कितना टाइम आप यूज़ करते हैं। तो इस सेटिंग सेटिंग को मैं आपको बताऊंगा। जो पहला नंबर का सेटिंग है उसको आपको जान लेना चाहिए कि आप facebook में कितना टाइम स्पेंड करते हैं, यानी कितना टाइम आप वहाँ पर देते हैं। तो इस सेटिंग को जानने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे facebook एप्लीकेशन खोल लेना है। खोलने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना है। थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। जब इस पर क्लिक करेंगे तो आपको सेटिंग नाम का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको सिंपली सी क्लिक कर लेना। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करिएगा, थोड़ा सा स्क्रॉल करिएगा तो एक ऑप्शन आपको मिल जाता है your time on Facebook, तो इस पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, लेकिन मैं आपको एक्चुअली टाइम बता रहा हूँ कि कितना टाइम आप यूज़ करते हैं, कितना टाइम आप लगाते हैं, क्या टाइम स्पेंड करते हैं, इसकी इसकी चर्चा मैं बता रहा हूँ, तो इसी के बारे में चर्चा करूँगा। तो जो पहला ऑप्शन है सी your time, यहाँ पे सी टाइम पे आप क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आपको दिखाएगा कि आप कितना टाइम यहाँ पे लगाते हैं, किस दिन कितना टाइम आपने दिया। देखिए एवरेज मेरा है सिक्स मिनट, यानी दोस्तों मैं बहुत कम facebook यूज़ करता हूँ, इसलिए मेरा एवरेज टाइम सिक्स मिनट है। और एवरेज लास्ट वीक मिनट देखिए यहाँ पे वन मिनट दिखा रहा है, यानी मैं बहुत कम यूजेज करता हूँ। अगर आप यूजेज करते हो तो आपको अगर जा करके आपको पता करना होगा कि मैं facebook पर कितना टाइम इन्वेस्ट करता हूँ, कितना टाइम लगाता हूँ, तो आप जा करके इसको पता कर सकते हैं। और ये भी कमाल का ट्रिक है। चलिए दूसरा ट्रिक के बारे में जानते हैं। दूसरा ट्रिक भी बहुत कमाल का ट्रिक है। देखिए इससे क्या होता है, ये आपको मोबाइल को हैकिंग होने से बचा सकता है। ये ऐसा ट्रिक है जिसको आपको जानना चाहिए। देखिए बहुत लोगों का कमेंट भी आ रहा था, बहुत दो यार दोस्तों का मेरे पास कमेंट आ रहा था कि सर मेरा फेसबुक आईडी हैक हो गया है, चाहे मेरा फेसबुक आईडी कहीं हैक हो चुका है। तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे पता करेंगे कि आपका फेसबुक आईडी किसी ने हैक नहीं किया, कोई लॉगिन करके देख रहा है, चाहे कोई आपका फेसबुक आईडी चला रहा है और चाहे किसी को फालतू फालतू मैसेजेस कर रहा है। तो इन सारे सेटिंग को आपको जानना हो कि ये सारा एक्टिविटी मेरे फेसबुक आईडी से हो रही है, तो आप इसको जा करके देख सकते हैं और इसका पता लगा सकते हैं फेसबुक आईडी कहाँ लॉगिन है, चाहे कहाँ पे हैकिंग हो रही है। तो इस ट्रिक को मैं आपको बताऊंगा। जो दो नंबर का सेटिंग है बहुत कमाल का ये ट्रिक है, तो इसको आप जरूर ट्राई करिएगा। चलिए इसको मैं करता हूं, आप facebook खोल लीजिएगा, यहीं सेटिंग पे जाना है आपको। सेटिंग में नीचे स्क्रॉल थ्री डॉट पर क्लिक करिएगा, यहाँ पे आपको प्राइवेसी एंड सेटिंग है, इस पर क्लिक करिएगा। नीचे आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको सिंपली सी क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का आपको ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे, इस पे आपको सिंपली सी क्लिक कर लेना है। Where you are log in in, यानी आप कहाँ, आपका facebook अकाउंट कहाँ कहाँ लॉग इन है, आपको ये पता करना हो तो आप इससे पता कर सकते हैं। आपके फेसबुक आईडी को हैकिंग होने से बचा सकते हैं, आपकी फेसबुक आईडी से कोई और मैसेज नहीं कर रहा है, ये सारा पता आप कर सकते हैं। तो इस पर आपको, इसको ज़रूर आपको जानना चाहिए, ये बहुत कमाल का सेटिंग है अगर आप फेसबुक को यूज़ करते हैं दोस्तों। तो चलिए इसको मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आपको देखिएगा सी मोर का ऑप्शन आता है, सी आल का ऑप्शन आता है, इस पर आपको सिंपली सी क्लिक कर लेना है। जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको एक्टिविटी दिखाएगा कि आपका जो फेसबुक अकाउंट है कहाँ पे लॉगिन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये देखिए मेरा ही डिवाइस है जो मैंने लॉगिन किया हुआ है। मैंने विंडोज़ में, मैं अपने सिस्टम में लॉगिन करता हूँ और अपना डेस्कटॉप पे लॉगिन करता हूँ। तो यहाँ पे आप जा करके देख सकते हैं। अगर आपको लगे कि ये मेरा डिवाइस नहीं है, चाहे मैं इसको लॉगिन नहीं किया हूँ, तो यहाँ पे सिंपली सी आप जा करके इस डिवाइस को आप यहाँ से हटा सकते हैं। जैसे आपको जैसे सपोज that मुझे यहाँ से हटाना है, चाहे कहीं से भी हटाना है, आपको सिंपली सी जाना है, सिक्योर्ड अकाउंट पे क्लिक करना है। सिक्योर्ड अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए आप, आप यहाँ पे जाएंगे और ऐसा आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है लॉग आउट का, तो यहाँ से आपको सिंपली सी क्या कर देना है, लॉग आउट कर देना है। जब लॉग आउट कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, आपके डिवाइस से अगर किसी ने लॉग इन किया होगा तो ऑटोमेटिक वहाँ से हट जाएगा। तो ये कमाल का एक सेटिंग है, अगर आपने इसको ट्राई नहीं किया होगा तो एक बार ट्राई जरूर कर लीजिएगा। इससे आप अपने हैकिंग होने से अपने मोबाइल को बचा सकते हैं। तो इस सेटिंग को आप जरूर ट्राई करिएगा। चलिए तीसरे नंबर की सेटिंग को मैं आपको बताऊंगा। ये गजब का सेटिंग है, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इससे आपके मोबाइल हैकिंग हो सकती है, इससे भी आपकी मोबाइल हैकिंग हो सकती है। तो इन सेटिंग को भी आपको जानना चाहिए। चलिए तीसरा नंबर कमाल का सेटिंग है, इसको जान लेते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हम प्ले स्टोर ओपन करते हैं और तरह तरह के एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड करने के बाद उसको जब उसको रजिस्ट्रेशन करते हैं तो हम क्या करते हैं, हमको नहीं पता चलता है, जल्दीबाजी में रहते हैं और हम जाते हैं और उससे क्या करते हैं, उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए कहता है कि आप फेसबुक से अकाउंट बना लीजिए। तो आप क्या करते हैं, फेसबुक को परमिशन देते हैं। कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होता है उसको परमिशन दे करके हम क्या कर सकते हैं, अपना फेसबुक अकाउंट बना देते हैं। वो क्या पता वो थर्ड पार्टीज को हम अपने फेसबुक अकाउंट का एक्सेस दे देते हैं। उससे क्या हो सकता है, आपके साथ लीकेज हो सकता है, आपका डाटा लीक हो सकता है, आपकी, आपका फेसबुक आईडी हैक हो सकता है, क्योंकि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है। तो इस सेटिंग को अगर जानना हो कि आपने किसने थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को एक्सेस दिया है, उसको कैसे रिमूव करेंगे, तो इसी के मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो इस सेटिंग को करने के लिए आपको क्या करना है, फेसबुक अकाउंट ओपन कर लेना है। फेसबुक ओपन करने के बाद जो थ्री डॉट पे क्लिक कर लीजिएगा, यहाँ पे आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है, उसमें आपको सेटिंग्स मिल जाता है, सेटिंग पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको देखिए यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करिएगा, थोड़ा सा और स्क्रॉल कर लीजिएगा, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है ऐप एंड वेबसाइट, आपको इस पे सिंपली सी क्लिक कर लेना। जब क्लिक करेंगे अब देखिए आपने जब भी कभी भी कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किया होगा, चाहे किसी को किसी ऐप को परमिशन दिया होगा, चाहे उससे अकाउंट बनाया होगा, तो उसको एक्सेस करता है। ये देखिए इतने सारे एप्लीकेशन हैं जो मेरे मोबाइल में एक्टिवेटेड हैं और मैंने इनको एक्सेस दिया हुआ है। ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, आपने इसको, आपको पता भी नहीं चलता, आप एक्सेस दे देते हैं और इससे क्या हो सकता है, आपकी फेसबुक आईडी हैकिंग हो सकता है, वो एक्सेस ले रहा है, आपका सारा डाटा लीकेज हो सकता है। तो इन सारे एक्टिविटी को आपको बंद करना है, चाहे इसको क्लोज करना है, इन सारे ऐप से परमिशन हटाना है। तो आपको क्या करना है, सिंपली सी इस पर क्लिक करना है। जिस भी एप्लीकेशन से आपको इसको परमिशन हटाना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, रिमूव का ऑप्शन आता है, यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा सारा डाटा आप पर जो भी कुछ जो भी जो भी कुछ रहेगा इनको सबको ट्रिक कर लेना है यहाँ पे सारा, यानी जो भी फोटो वगैरह वीडियो वगैरह सब कुछ यहाँ से परमिशन हमारा जो दिया हुआ है वो सारा एक्सेस हट जाए। यहाँ से आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद रिमूव का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। जब क्लिक करेंगे तो ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपके फेसबुक आईडी से जो भी एक्सेस था उसका वो यहाँ से हट जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे हट चुका है। तो इससे आपके फेसबुक आईडी हैकिंग होती है और बहुत लोग को कमेंट भी आता है कि सर मेरा फेसबुक आईडी हैक हो गया। तो हैक होने का सेम वजह है यही कि किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को हम एक्सेस दे देते हैं और एक्सेस से वो क्या होता है, हमारा डाटा लीकेज होता रहता है। तो ये मैंने आपको तीन सेटिंग बताया हुआ, तीनों सेटिंग कमाल का था। अगर आप फेसबुक यूज़ करते हैं तो इन तीनों सेटिंग को आप एक बार ट्राई जरूर कर लीजिएगा। और ये तीनों सेटिंग आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।